Welcome back to my channel दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब के चैनल पे। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाला हूं मैं एक लाख रुपए का मैंने एक पोर्टफोलियो बनाया है, उसके बारे में। दोस्तों बहुत सारे लगातार कमेंट मुझे आ रहे थे कि सर एक लाख रुपए का एक पोर्टफोलियो बना के दीजिए जो अच्छे रिटर्न कमा के दे सके। तो दोस्तों एक लाख रुपए का मैंने यहाँ पे एक Super Multibagger पोर्टफोलियो तैयार किया है। जिन कंपनियों का यहाँ पे मैं चुनाव किया है वो सारी की सारी शानदार business करने वाली कंपनियां हैं। मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपने इस पोर्टफोलियो को 15 साल कैरी कर लिया तो एक करोड़ रुपए तो आप आराम से बनाओगे बनाओगे। इस तरीके के business वाली कंपनियां हैं, सभी हाई ग्रोथ स्टॉक हैं। तो दोस्तों हाई ग्रोथ स्टॉक में आपको पता है करेक्शन भी अच्छा खासा होता है, इसीलिए मैं समय 15 साल ले रहा हूँ। समय का बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहेगा इस पोर्टफोलियो के लिए। तो एक लाख रुपए का पोर्टफोलियो बहुत सारे लोगों ने, भाई लोगों ने मेरे बार बार कमेंट किया, तो मैंने सोचा आज छुट्टी के दिन ये सब काम करके आपको दे देता हूँ। तो दोस्तों अगर आप चैनल पे पहली दफ़े आए हैं तो करिए सब्सक्राइब, पसंद आए वीडियो लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए कौन-कौन से स्टॉक का चुनाव किया है सब बताऊंगा, आप वीडियो के अंदर बने रहिएगा। दोस्तों यहाँ पर पोर्टफोलियो आ चुका है, मैं आपको एक एक करके स्टॉक बता देता हूँ। तो यहाँ पे जो नाम है, मतलब यहाँ पे कंपनी का नाम होगा, यहाँ पे क्वांटिटी मतलब कितने शेयर आपको उठाने हैं, सीएमपी मतलब दोस्तों कल जब बाज़ार क्लोज हुआ था तब का ये प्राइस है, मतलब करंट मार्केट प्राइस आप जिसे कह सकते हैं। ये टोटल कॉस्ट मतलब पर्टिकुलर एक स्टॉक के अंदर कितना निवेश है उसका ये भाव है दोस्तों। तो पहला स्टॉक जो चुना है मैंने S R F limited, multi bagger return provide करने वाली Super Multibagger स्टॉक है। लार्ज कैप कंपनी है, केमिकल सेक्टर को बिलोंग करती है, पैकेजिंग सेक्टर में भी काम करती है दोस्तों। दस शेयर उठाने हैं आपको। भाव मैंने जो कल का जो रेट था क्लोजिंग वही लिया है, दो हज़ार एक सौ इकसठ रुपये पे एस आर एफ कल के दिन क्लोज हुआ है। तो दस क्वांटिटी अगर आप उठाएंगे तो इक्कीस हज़ार छः सौ दस रुपये का यहाँ पे आपका निवेश देखने को मिल जाएगा दोस्तों। दूसरा स्टॉक दोस्तों आपके सामने आ चुका है, एक और सुपर से Super Multibagger स्टॉक जिसे कहेंगे बजाज फाइनेंस लिमिटेड, एक एन बी एफ सी कंपनी है, इंडिया की नंबर वन एन बी एफ सी है। पाँच शेयर उठाने हैं आपको, छप्पन सौ चौदह कल का क्लोजिंग प्राइस है दोस्तों। अगर आप पाँच शेयर उठाएंगे इसके तो दोस्तों करीब अट्ठाईस हज़ार सत्तर रुपये का आपका निवेश इस कंपनी में होता है। तो बजाज फाइनेंस एक बहुत ही प्यारी business वाली कंपनी है, इस पर ज़रूर से आपको नज़र रखनी चाहिए। अगला स्टॉक दोस्तों आपके सामने आ चुका है, ब्रोकिंग एंड सिक्योरिटी से रिलेटेड दोस्तों कंपनी है, एंजल वन या एंजल ब्रोकिंग जिसे आप कह सकते हैं। पंद्रह स्टॉक आपको उठाने हैं दोस्तों इसमें। ये हाई बीटा काउंटर है दोस्तों, इसलिए मैंने ज़्यादा स्टॉक इसके चुने हैं। बारह सौ ग्यारह पे ट्रेड हो रहा है, अठारह पंद्रह स्टॉक अगर आप उठाते हैं इसके तो करीब करीब अठारह हज़ार एक सौ पैंसठ रुपये का निवेश होगा। अच्छा खासा करेक्शन एंजल ब्रोकिंग में हो चुका है, बजाज फाइनेंस में भी अच्छा करेक्शन है और एस आर एफ में भी अच्छा करेक्शन है। तो ये सारी स्टॉक करेक्टेड हो चुके हैं अपने हायर प्राइस से दोस्तों, अच्छा खासा। अगला स्टॉक दोस्तों आ गया है मोबाइल एडवर्टीजमेंट के business में काम करने वाली दिग्गज कंपनी AFL India.
अभी ज़्यादा वक्त नहीं हुआ है इसको बाज़ार में आए हुए, लेकिन दोस्तों इसने अपना परफॉर्मेंस से सबको इम्प्रेस कर दिया है। अच्छी कंपनी है, दस स्टॉक उठाने हैं, एक हज़ार नब्बे पे ट्रेड हो रहा है दोस्तों। और दोस्तों दस स्टॉक अगर आप लेंगे तो दस हज़ार नौ सौ का निवेश AFL India में आपका हो जाएगा। बहुत ही फ्यूचरिस्टिक कंपनी है और दोस्तों बहुत ही शानदार business कर रही है लगातार, और फ्यूचर में काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस की उम्मीद है दोस्तों। अगला स्टॉक दोस्तों एपीएल अपोलो ट्यूब की बात करूंगा दोस्तों, आठ सौ छियालीस रुपये पे कल क्लोज हुआ था। दस शेयर उठाने हैं आपको, आठ हज़ार चार सौ साठ रुपये का निवेश यहाँ पे होता है। एपीएल अपोलो दोस्तों एक मल्टी बैगर के तौर पे जाना जाता है, बोनस किंग है, लगातार बोनस दे रही है कंपनी और अच्छे रिटर्न भी प्रोवाइड करती है। और अभी हाल फिलहाल में इसके ऊपर बारह सौ पैंतालीस रुपये के टारगेट निकल के आए हैं। इसके करंट मार्केट प्राइस से करीब पचास परसेंट की तेज़ी की उम्मीद दिखाई देती है मोतीलाल ओसवाल को दोस्तों। अगला स्टॉक दोस्तों मेरा एक और फेवरेट वीबीएल मतलब वरुण बेवरेज लिमिटेड, एक ऐसा business है दोस्तों जो पेप्सी की आप जानते हैं बहुत बड़ा ब्रांड है। अगर पानी की बात करें तो दोस्तों एक्वाफिना इसका ब्रांड है, अच्छा कामकाज कर रही है। ये भी एक बोनस किंग है दोस्तों, पाँच साल में तीन बार बोनस दे चुकी है। दस क्वांटिटी उठानी है दोस्तों, सात सौ चौरानवे रुपये क्लोजिंग भाव है। ये स्टॉक का ऑल टाइम हाई दोस्तों आपने देखा है आठ सौ दस रुपये के हिसाब से, और ये अभी करेक्शन इसमें देखने को नहीं मिला है और शायद मुश्किल ही है इसमें करेक्शन बहुत ज़्यादा देखने को आपको मिलेगा। तो अगर दस स्टॉक उठाएंगे तो सात हज़ार नौ सौ चालीस रुपये का यहाँ पे भी आपका निवेश हो जाता है। अगला और आखिरी स्टॉक दोस्तों आपके पोर्टफोलियो में जो रहेगा वो ग्रीन पैनल इंडस्ट्री की बात करेंगे दोस्तों। ग्यारह स्टॉक लेने हैं, चार सौ चालीस का भाव चल रहा है, चार हज़ार आठ सौ चालीस रुपये का यहाँ पे निवेश दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। तो ये दिग्गज कंपनी है जो कि आपको मैं बता रहा हूँ हाउस होल्ड से रिलेटेड है। तो टोटल आपके इसने इस तरीके के स्टॉक आपने देख लिए, तो टोटल आपके मैं आपको बताना चाहूँगा एक दो तीन चार पाँच छः सात कंपनियों का आपने ले रखी हैं होंगी, मतलब एक लाख रुपए के पोर्टफोलियो में। और जो आपका टोटल वैल्यू बनेगी, जो पैसा invest करने वाली वैल्यू, वो है निन्यानवे हज़ार नौ सौ पिचासी रुपये का निवेश आपको करना होगा। और ये दोस्तों एक मल्टी बैगर पोर्टफोलियो तैयार हो चुका है आपके सामने। ये आपको बहुत ही हेल्दी रिटर्न लॉन्ग टर्म के अंदर दे सकता है। तो आशा करूंगा आपको मेरी बात अच्छी लगी होगी। पसंद आए वीडियो लाइक कर लीजिएगा, चैनल में अगर पहली बार आए तो ज़रूर से करिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।